गुद्वर्णिंग एवरीवन वेलकम तो अल्लाइन क्लासे फ्रॉम आर्पी अस्पूल जहपाँ स्टूदेंट आयम्यूट जीके टीचर सो क्लास 3 एंड सब्सक्राइब जीके स्टूदेंट इछले क्लासेज में लोग ने पड़ा था थिंस एराम अस ठीक है पब्लिक के बाड़े में और साइन के बाड़े में हम लोग उस चैप्टर में रीड किया था लेकिन आज हम लोग चैप्टर सब्सक्राइब पढ़ेंगे फेमस इंडियन्स ओके तो स्टूदे ठीक है तो देखें बुक में इंडियन्स फ्रीडम फाइटर्स कंट्रिब्यूट टू अटेन्स फ्रीडम स्टूडेंट फ्रीडम फाइटर जो थे वो हमें आजादी दिलाएं बहुत लड़े थे हमारे लिए हैना आज भी हम लोग उन लोगों को याद करते हैं है ना तो हम लोग उनके बारे में जानेंगे ठीक है इडेंटिफाइट इस फ्रीडम फाइटर्स फ्रॉम दियर रियल नेम और राइट दर नेम्स बाइविच दे आर कमली नाव यू में चेक हेल्प आफ दा क्लू बॉक्स स्टूडेंस कुछ पिक्चर दिये गए हैं और उनके नाम लिखे गए हैं ठीक है और उनका रियल नेम लिखना है ठीक है रियल नेम मतलब निकनेम भी बोल सकते हैं ठीक है रियल नेम और निकनेम दोनों सेम होता है तो हमें उनका नाम लिखना है fill in the blanks, ठीक है, तो देखे, महात्मा गांधी, महात्मा गांधी को हम लोग real name से बाकु के नाम से बुलाते थे, इस नाम से बुलाते थे, बाकु के नाम से, ठीक है, तो 1 में लिखे बाकु, B, A, P, U, आप लोग नीचे clue box में देखेंगे, spelling लिखा हुआ है, जिन बच्चों को spelling में problem है, वो नीचे के clue box से देख सकते हैं, ठीक है, 1 में लिखे बाकु, 2, जवाहर लाल नहरू, तो इन्हें हम लोग चाचा नहरू के नाम से जानते हैं, ठीक है, 3, बल्लग भाई पटेल, है ना, तो इन्हें हम लोग iron man के नाम से जानते हैं, किस नाम से, iron man के, आप सरोजनी नाइडू, ओके, तो सरोजनी नाइडू को हम लोग night angle के नाम से जानते हैं, ठीक है, तो आप लोग उसमें night angle लिख लीजे, 5, लाला लाजपत रॉय, है ना, तो स्री ई पंजाब, इनका nickname था स्री ई पंजाब, ओके, then next, 6, सुभास चंद्र बोस, है ना, तो हम लो सुभास चंद्र बोस को नेता जी के नाम से भी जानते थे, ठीक है, then next, 7, 7, चंद्र सेखर आजाद, है ना, तो चंद्र सेखर आजाद को हम लोग किस नाम से जानते हैं, आजाद के नाम से, only for आजाद, ओके, then next, 8, भगत सिंग, तो भगत सिंग को हम लोग सहीद, ई, अज सिंग के नाम से जानते हैं, ठीक है, इनका नेकनेम यही है, ठीक है, that is clear, this chapter is complete, ठीक है, इस चैप्टर से रिलेटेट एक question है, students, एक तो आप लोग HW में कड़ियेगा, राइट दर टेन, या 8 freedom fighters name, नहीं तो राइट दर टेन, आप लोगों ने पढ़ा है, राइट दर पेमस इंडियंस नेम, और साथ में, मतलब freedom fighter और उनका नीक नेम लिखना है, ठीक है, उनका क्या, नीक नेम लिखना है, जो कि आप लोगों को समझा कि बुप में फुल्फिल, कड़ा चुब हैं, लेकिन फिर भी, आप लोग, इसको कॉपी में करेंगे, ठीक है, तो हम लोग मारात्मा गांधी को क्या किते हैं, बातू, जवाहर लाने को, चाचा ने ही, ठीक है, और वल्लब भाई पटे को, क्या किते हैं, आइरन में, ठीक है, ठीक है, बनेक्स्ट, सरोधनी नाइड़, नाइटेंगल, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बनेक्स्ट, लाला लाजपतराए, लाला लाजपतराए को क्या किते हैं, लोग, 3 E Sanjab that is clear the next Subhash Chandrabos है न Subhash Chandrabos को Netaji N E T A J I okay the next Azad the last Shahid E Azam okay so today that is clear this chapter is complete then ये question है आपरों इसको पनी कॉफी में लिख लिजेगा और HW में लिखिएगा Ride the 10 Freedom Fighter या Ride the 8 10 famous Indians ठीक है that is clear आप लोग का एक्जाम होने वाला है फिर से 40 marks का ठीक है तो अब हम आप next class में बिलते हैं प्रणा का झाला है the